हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम लोग फिजिक्स का एक नया चैप्टर के साथ आए हैं जो है प्रकाशिकी, जिसे इंग्लिश में हम optics कहते हैं। तो इसमें आज हम लोग बेसिक्स इन्फॉर्मेशन देखेंगे, उसके बाद हम लोग पहले बेसिक बात करेंगे, उसके बाद जो आपने थंबनेल में देखा कि हम प्रकाश का परावर्तन जो होता है वो घटना, तो उसको हम पढ़ेंगे, ठीक है। परंतु अभी आज प्रकाशिकी का पहला वीडियो है तो इसलिए मैं थोड़ी सी बेसिक बात कर लूँ, उसके बाद हम प्रकाश के जो परावर्तन होता है, उसके नियम होते हैं, उसके प्रकार होते हैं, उस सभी के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो थोड़ी सी बेसिक बात कर ले, ठीक है, क्योंकि प्रकाशिकी का ये पहला वीडियो है और इसमें थोड़ी सी बेसिक बात मतलब जानना बहुत ही ज़रूरी है। और ये class12th के लिए भी इंपॉर्टेंट है और क्लास टेंथ के लिए भी जो स्टूडेंट हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि क्लास जो टेंथ है उसमें भी प्रकाश का पर जो परावर्तन होता है या अपवर्तन होता है, ये सभी हैं, तो वो भी इस वीडियो को देख सकते हैं। तो हम चलिए प्रकाशिकी, ठीक है, तो इसमें हम देखते हैं, तो देखिए जो प्रकाशिकी होता है, ठीक है, जो प्रकाशिकी जिसे हम optics कहते हैं, ठीक है, समझिएगा, जो प्रकाशिकी होता है तो इसमें इसको हम दो भागों में class12th में दो भागों में बांटकर पढ़ते हैं, ठीक है। तो कौन कौन से इसे दो भागों में बांटकर पढ़ते हैं, तो चलिए हम थोड़ी सी बेसिक देख लें। तो दो भागों में कौन कौन से बांट कर बांटते हैं इसे कोई, तो याद रखेंगे इसे सबसे पहले इसे एक किरण प्रकाशिकी, ठीक है, इसे एक रूप किरण प्रकाशिकी के रूप में और दूसरा तरंग प्रकाशिकी के रूप में हम पढ़ते हैं। मतलब प्रकाशिकी के दो भागों में बांटते हैं, किरण प्रकाशिकी और तरंग प्रकाशिकी, ठीक है। तो हम चलिए एक एक करके थोड़ा सा देख लेते हैं, थोड़ी सी बस बेसिक बताएंगे, ठीक है, उसके बाद हम आगे चलेंगे। और इससे हमें पता चलेगा, इन दोनों से ही पता चलेगा कि हम आगे टॉपिक में पढ़ने के वाले हैं। जो प्रकाशिकी का एक तरह से कहा जाए तो class12th में प्रकाशिकी जो चैप्टर है इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा नंबर इसी से पूछा जाता है इस चैप्टर से, और बहुत ही बड़ा भी चैप्टर है, इसलिए थोड़ी सी ये बात तो पता होना चाहिए ना कि हमें आगे पढ़ना क्या है, ठीक है। तो इसलिए हम चलिए देखते हैं। तो याद रखेंगे जो जो किरण किरण प्रकाशिकी है, ये तरंग प्रकाशिकी है। तो किरण प्रकाशिकी किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो याद रखेंगे किरण प्रकाशिकी किरण प्रकाशिकी न्यूटन के कणिका सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। मतलब न्यूटन ने जो कणिका सिद्धांत दिया था, कणिका सिद्धांत दिया था, उसके सिद्धांत पर यह कार्य करता है, ठीक है। दूसरा दूसरा याद रखेंगे कि कणिका सिद्धांत, और इसमें याद रखेंगे कि जो ये जो तरंग सिद्धांत है, जो तरंग प्रकाशिकी है, ये हाइगेंस के हाइगेंस के तरंग सिद्धांत पर कार्य करता है। मतलब जो किरण प्रकाशिकी है ये न्यूटन के कणिका सिद्धांत पर कार्य करता है और जो तरंग तरंग प्रकाशिकी है ये हाइगेंस के तरंग सिद्धांतों पर कार्य करता है। तो भैया हमें ये तो पता होना चाहिए ना कि कणिका सिद्धांत यह है क्या, ठीक है, कणिका का सिद्धांत है क्या। तो याद रखेंगे जो कणिका का सिद्धांत होता है, याद रखेंगे इसमें बताया गया, न्यूटन ने क्या बताया, तो पहला याद रखेंगे इसमें जो कणिका के सिद्धांत में बताया न्यूटन ने कि जो प्रकाश होता है, प्रकाश थोड़ी सी बेसिक ये बात है, जो प्रकाश होता है वो क्या होते हैं, छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है, छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है। सबसे पहली बात इन्होंने बताया कि जो प्रकाश होता है वो छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है। दूसरा इन्होंने बताया कि जो प्रकाश होता है, प्रकाश वह सीधी रेखा में गति करता है, सीधी पथ पर गति करता है या सीधी रेखा में गति करता है। और तीसरा इन्होंने बताया कि जो प्रकाश होता है, जो किरण प्रकाश की होता है, मतलब जो प्रकाश होता है किरण प्रकाश की, मतलब कणिका के सिद्धांत में न्यूटन ने क्या बताया कि जो प्रकाश होते हैं उनमें प्रकाश में क्या होते हैं, सात रंग होते हैं, ठीक है। ये किन्होंने किन्होंने बताया, मतलब इन जो न्यूटन है उन्हें उन्हीं ने, न्यूटन जो है वही वैज्ञानिक जो न्यूटन है उन्होंने बताया कि प्रकाश में क्या होते हैं, सात रंग होते हैं। ये सबसे पहले न्यूटन ने ही बताया था, ठीक है। तो इसको पॉइंट को याद रखेंगे। और चौथा पॉइंट ये याद रखेंगे, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि जो किरण प्रकाशिकी में हमें कौन कौन सा पॉइंट पढ़ना है। तो याद रखेंगे किरण प्रकाशिकी में बताया गया है कि किरण प्रकाशिकी किरण प्रकाशिकी के कारण परावर्तन, अपवर्तन और वर्ण विक्षेपण की घटना होती है, ठीक है। तो इस बात को याद रखेंगे कि किरण प्रकाश की, जो किरण प्रकाशिकी के कारण परावर्तन, अपवर्तन और वर्ण विक्षेपण की घटना होती है। और यही तीन टॉपिक जो परावर्तन, अपवर्तन और वर्ण विक्षेपण है, यही तीन टॉपिक हमें किरण प्रकाशिकी में पढ़ना है। अब आते हैं जो जो तरंग प्रकाशिकी है, तो याद रखेंगे तरंग प्रकाश में की जो ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो हाइगेंस के तरंग सिद्धांतों पर कार्य करता है। इसमें याद रखेंगे, इसमें पॉइंट याद रखेंगे कि हाइगेंस ने तरंग सिद्धांतों में बताया कि जो प्रकाश होता है, प्रकाश होता है वह तरंगों के रूप में गति करता है, तरंगों के रूप में गति करता है, मतलब तरंगों के रूप में, तरंगों के रूप में गति करता है। इन्होंने बताया, मतलब कहने का मतलब है इस प्रकार से, कहने का मतलब है इस प्रकार से गति करता है। ये क्या है, तरंगों के रूप में मतलब गति करता है। कौन, प्रकाश, ठीक है। तो ये हाइगेंस ने अपने तरंग सिद्धांत में बताया। दूसरा, हाइगेंस ने बताया कि जो प्रका-, तरंग प्रकाशिकी के कारण ही, मतलब तरंग प्रकाशिकी के कारण ही, कारण ही क्या होता है, जो व्यतिकरण, ठीक है, इसको याद रखेंगे, व्यतिकरण, विवर्तन तथा ध्रुवण की घटना होती है, ठीक है। तो इस पॉइंट को, इस पॉइंट को हमेशा याद रखेंगे, इस जो ये पॉइंट है इस पॉइंट को याद रखेंगे, ठीक है। इस पॉइंट में कहा गया है कि तरंग प्रकाशिकी के कारण ही क्या होता है, व्यतिकरण, विवर्तन और ध्रुवण की घटना होती है। तो इनमें तरंग प्रकाशिकी में, में हमें तीन टॉपिक को पढ़ना है, व्यतिकरण, विवर्तन और ध्रुवण, ठीक है। इसमें जो किरण प्रकाशिकी में, इसमें हमें परावर्तन, अपवर्तन और क्या होता है, वर्ण विक्षेपण की घटनाओं के बारे में मतलब पढ़ना है, ठीक है। तो यही तीन टॉपिक, इसमें तीन टॉपिक, इसमें तीन टॉपिक, इन्हीं टॉपिक के बारे में ये जो प्रकाशिकी है इस चैप्टर में पूरा मतलब पूरा इसी, इसी छह टॉपिक में ये मतलब पूरा टॉपिक बटा हुआ है, ठीक है। जो चैप्टर है ये छह जो टॉपिक है इस पर ही ये टिका हुआ है। तो चलिए अब हम एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले प्रकाश का जो परावर्तन की घटना है ये है क्या, ठीक है। इसके बाद अपवर्तन देखेंगे, उसके बाद वर्ण विक्षेपण, उसके बाद जब किरण प्रकाशिकी खत्म होगा तो उसके तर, तरंग प्रकाशिकी में आएंगे, तो इसमें हम व्यतिकरण, विवर्तन और ध्रुवण की घटना देखेंगे। तो चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं सबसे पहले कि जो प्रकाश का परावर्तन होता है वो क्या होता है। जो, जो इस वीडियो का मेन पॉइंट है वही हमें जो पढ़ना है, ठीक है। थंबनेल में आपने देखकर आए ही होंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं और बहुत ही अच्छे से आपको समझ में भी आएगा, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। ये थोड़ी सी होगी बेसिक, ठीक है। तो बेसिक बहुत ही ज़रूरी था, ठीक है, क्योंकि आप यहाँ पर इस वीडियो पर समय देंगे तो आपको पता होना चाहिए कि हमें आगे क्या-क्या पढ़ना है। अब मैं एक एक करके सभी पार्ट वाइज मैंने वीडियो बना रहा हूँ ना, ठीक है। सभी को अभी तक जो भी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं और जो क्या कर रहे हैं मेरे वीडियो के सीक्वेंस में देख रहे हैं, वो जानते ही होंगे कि मैंने जितना जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चैप्टर वाइज, बोर्ड एग्जाम आने वाला है तो जितने चैप्टर वाइज जो भी most important question थे वो हमने सभी चैप्टर वाइज कराते हुए आ रहे हैं। अगर आप नहीं देखें वो सभी वीडियो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा class12th भौतिक विज्ञान all video playlist का, वहां पर जाकर क्लिक करके आप शुरू से एक एक करके चैप्टर वाइज क्या कर सकते हैं, वीडियो को देख सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं और जो बोर्ड एग्जाम है उसमें अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं सबसे पहले परावर्तन, ठीक है, जो कि हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है परावर्तन, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये हमने class12th में भी पढ़ा था, ठीक है, इसमें भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले परावर्तन पढ़ने से पहले जो प्रकाशिकी है, तो इसमें हम थोड़ी सी एक और बात कर लें जो प्रकाश के बारे में, ठीक है। तो भैया प्रकाश की पढ़ रहे हैं, प्रकाश पता ही नहीं हो तो ये तो दिक्कत हो जाएगी ना। तो हम जानते हैं प्रकाश क्या है, प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है, ठीक है। प्रकाश क्या है, प्रकाश एक प्रकार की क्या है, ऊर्जा का रूप है, जिसके कारण ही क्या होता है, जिसके कारण, जिसके कारण हम अपने आंखों से सभी वस्तुओं को देख पाते हैं, ठीक है, उसे ही हम क्या कहते हैं, प्रकाश कहते हैं। मतलब क्या है, प्रकाश एक प्रकार का ऊर्जा है, मतलब फोटॉन कण है, जो फोटॉन पार्टिकल्स होते हैं ना, फोटॉन, फोटॉन पार्टिकल्स है, मतलब एक एक प्रकार का क्या है, प्रकाश जो है वो फोटॉन पार्टिकल्स है। मतलब कह सकते हैं फोटॉन पार्टिकल्स कहिए या कहिए प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है, जिसके कारण क्या होते हैं, हम अपने नग्न आंखों से, मतलब आंखों से क्या करते हैं, हम पूरे वस्तु या सभी वस्तु या पूरे संसार को हम देखते हैं, ठीक है। तो प्रकाश के बारे में थोड़ी सी हमने जान लिया। अब हम देखेंगे जो होता है प्रकाश का परावर्तन, ठीक है, जो प्रकाश का परावर्तन है क्या, ठीक है। तो इसका डिफिनेशन समझने से पहले मैं एक फिगर के माध्यम से आपको डिफिनेशन समझाता हूँ, ठीक है। तो हमने क्लास टेंथ में ही पढ़ा था कि जैसे एक क्या है, जैसे एक ये परावर्तक, ये क्या है, परावर्तक सतह है, ये क्या है, इसका नाम याद रखेंगे, ये है परावर्तक पृष्ठ कहिए या परावर्तक सतह कहिए। मतलब ऐसा कोई सतह है जिस पर हमने क्या किया है, पीछे कलई कर दिया है। जैसे आप जाएंगे तो अपने घर में जो हम दर्पण है उसे हम देखते हैं तो उसके पीछे क्या किया गया है, लेप किया गया है ना, तो उ-, उसे हम एक प्रकार का परावर्तक सतह या परावर्तक पृष्ठ कह सकते हैं। तो जब किसी परावर्तक पृष्ठ से, पृष्ठ पर क्या करते हैं, प्रकाश की किरणों को क्या करते हैं, हम डालते हैं, इसको छोटा और कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जब प्रकाश की किरणों को परावर्तक सतह पर डालते हैं, मतलब किसी माध्यम से जो प्रकाश की किरणें आती हैं परावर्तक सतह से टकराती हैं, तो ये क्या होती हैं, उसी माध्यम में वापस लौट जाती हैं। जिस माध्यम से आई हुई होती हैं उसी माध्यम से परावर्तक सतह से टकराकर उसी माध्यम में वापस लौट जाती हैं। और यही घटना क्या कहलाती है, प्रकाश का परावर्तन कहलाता है, ठीक है। तो हम अभी डिफिनेशन कहेंगे। सबसे पहले याद रखेंगे कि ये तो परावर्तक पृष्ठ है, ठीक है, ये परावर्तक पृष्ठ, ये परावर्तक सतह है। ये जो प्रकाश की किरणें आती हैं, जो, जो आती हैं, इसे, इसका नाम याद रखेंगे, इसे आपतित किरण कहते हैं। और जो इधर से टकराकर जाती हैं, मतलब परावर्तित होती है, इसे हम परावर्तित किरण कहते हैं, ठीक है। और याद रखेंगे इस पर हम एक लंब खींच लेते हैं, ठीक है, इस पर हम थोड़ा सा ये लाइन, ठीक है, इस बिंदु पर एक हम बीच में लंब खींच लेते हैं, इसका नाम याद रखेंगे अभिलंब है, ये अभिलंब है या हम लंब भी कह सकते हैं, अभिलंब लंब एक ही होता है, ठीक है। और इसके बीच अभिलंब और आपतित किरणों के बीच में जो कोण बनता है इसे हम आई से प्रदर्शित करते हैं, और अभिलंब तथा परावर्तन किरण के बीच में जो कोण बनता है इसे आर से प्रदर्शित करते हैं। और जो आई है, आई को हम क्या कहते हैं, आपतन कोण कहते हैं, ठीक है, याद रखेंगे, नाम याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो आर होता है इसे हम परावर्तन कोण कहते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा ये फिगर, ठीक है। तो इसको ये थोड़ा सा दूर हो जा रहा है ना, ठीक है, क्योंकि आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है, परावर्तक पृष्ठ, ठीक है। तो इस नाम को याद रखेंगे। सबसे पहले ये जो आ रही है वो किरण आपतित किरण है, ये जो जा रही है परावर्तित किरण है, और अभिलंब और आपतन को आपतित किरणों के बीच में जो कोण बनता है उसे हम आपतन कोण कहते हैं। ये डिफिनेशन ही है कि आपतन कोण कोई पूछते किसे कहते हैं, तो आप क्या कहेंगे, अभिलंब तथा आपतित किरण के बीच में बीच में बना कोण को हम क्या कहते हैं, आपतन कोण कहते हैं। परावर्तन कोण किसे कहते हैं, तो अभिलंब तथा परावर्तित किरणों के बीच में बने कोण को हम क्या कहते हैं, परावर्तन कोण कहते हैं, ठीक है। तो इसको याद रखेंगे। अब आता है हमारा डिफिनेशन कि इसका परिभाषा क्या होगा। जो परिभाषा सिंपल सी आती है कि इसका परिभाषा, ठीक है, मतलब परावर्तन जो ये तो हम फिगर समझ लिए, परंतु परावर्तन का जो क्या होता है परिभाषा क्या कहेंगे, तो हम यही कहेंगे कि ये किसी माध्यम से प्रकाश की किरणें आ रही है ना, और हम कहेंगे किसी माध्यम से आने वाली प्रकाश की किरणें परावर्तक सतह से टकराने के पश्चात उसी माध्यम में वापस लौट जाती हैं, उस इस घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। समझ में आया क्या कहा जा रहा है? नहीं समझ में आया तो कोई दिक्कत नहीं है, एक बार और सुनिए, ठीक है। क्या कहा जा रहा है कि जब किसी माध्यम से आने वाली प्रकाश की किरणें, ये कोई ऊपर माध्यम ही है ना, तो किसी माध्यम से प्रकाश की किरणें हैं तो किरणें आ रही हैं, तो हम कहेंगे प्रकाश किसी माध्यम से आने वाली प्रकाश की किरणें परावर्तक सतह से टकराकर उसी माध्यम में वापस लौट जाती हैं, इस घटना को हम प्रकाश का परावर्तन कहते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। परंतु नहीं, आ, आ, इसका डेफिनेशन मैं लिखवा दे रहा हूँ, ठीक है। एक बार और आप वीडियो को पॉज कीजिए और स्वयं अपने आप से बोलिए, ठीक है, क्योंकि फिगर मतलब जो डेफिनेशन इसे रटिए नहीं, आप सुनकर फिगर से समझकर और इसे लिखिए, ठीक है, और स्वयं नोट्स बनाइए। अगर लिख ले रहे हैं तो वीडियो को पॉज कर और उसे जाकर अपने नोट्स पे लिखिए, ठीक है। उसके बाद मैं अंत में लिखवाऊंगा, ऐसा नहीं है डेफिनेशन नहीं लिखवाऊंगा, मैं लिखवा दूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, परंतु आप एक बार वीडियो को पॉज कीजिए और इसे पढ़िए, ठीक है।
तो उम्मीद है दोस्तों आपने पढ़ लिया होगा, ठीक है। तो एक बार और मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप क्या कहेंगे, सबसे पहले मैं डिफिनेशन लिखवा दूं, तो क्या कहेंगे, किसी माध्यम से आने वाली प्रकाश की किरणें परावर्तक पृष्ठ से टकराने के पश्चात उसी माध्यम में वापस लौट जाता है। इस घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं, ठीक है। तो जैसे लिखा गया है वैसे आप लिख देंगे, ठीक है। तो इस परिभाषा को आपको देखने से तो बड़ा लग रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं है, परंतु यहाँ से आप समझ के लिखेंगे ना तो आप लिख लेंगे। तो क्या कहा जा रहा है, किसी माध्यम से, किसी माध्यम से आने वाली प्रकाश की किरणें परावर्तक सतह से टकराने के पश्चात उसी माध्यम में वापस लौट जाती है, और इस घटना को ही हम क्या कहते हैं, प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब हम आगे टॉपिक में आते हैं, जो है क्या है, जो है प्रकाश परावर्तन के नियम, परावर्तन के नियम, ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। परावर्तक भले परावर्तन का डिफिनीशन पूछे या ना पूछे, आपसे कभी-कभी परावर्तन के नियम पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो इसे आप याद रखेंगे। तो याद रखेंगे परावर्तन के दो नियम होते हैं, दो नियम होते हैं, ठीक है। तो चलिए हम एक एक करके देख लेते हैं। तो प्रथम नियम, ठीक है, तो प्रथम नियम है क्या, प्रथम नियम, ठीक है। तो प्रथम नियम है क्या, इसे हम देख लेते हैं। उसके बाद द्वितीय नियम देखेंगे। तो प्रथम नियम में बताता है, बताया जाता है कि जो आपतित किरण, समझिएगा, ठीक है, जो आपतित किरण होती है और जो परावर्तित किरण होती है और अभिलंब, ठीक है, आपतित किरण, आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल पे होते हैं। एक ही तल मतलब एक ही बिंदु पर होते हैं, एक ही बिंदु पर स्थित होते हैं, या हम कह सकते हैं तीनों एक ही तल पर स्थित होते हैं, ठीक है। तो क्या कहा जा रहा है कि आपतित किरण, ये आपतित किरण है, ये परावर्तित किरण है और ये क्या है, अभिलंब है। तो हम कह रहे हैं कि आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल पे होते हैं, ठीक है। यही आपका प्रथम नियम है। तो मैं इसको लिख दे रहा हूं, सुन समझ लिए होंगे आप। तो लिखेंगे कि आपतित किरण परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही बिंदु पर होते हैं। मतलब तीनों एक ही बिंदु या कह सकते हैं तल भी कह सकते हैं। मतलब कहा जा रहा है कि आपतित किरण, आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल या बिंदु पर होते हैं। ये आपका सॉरी ये आपका क्या है, प्रथम नियम है। तो आप ऐसे लिखेंगे, ऐसे नहीं कि मैंने तो सिंपल में लिख दिया, आप ऐसे लिखेंगे कि परावर्तन के प्रथम नियमों के अनुसार, ऐसे लिखेंगे परावर्तन के प्रथम नियमों के अनुसार आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल पे होते हैं। एग्जाम में जितना हो सके उतना आपको बढ़ा चढ़ा कर लिखना है, ठीक है। उसके बाद दूसरा आता है, क्योंकि आप जानते ही होंगे जितने बोर्ड एग्जाम में अच्छे से आप लिखेंगे और जितना थोड़ा सा एक तरह से कहा जाए थोड़ा सा बड़ा लिखेंगे तो आपको अच्छा मार्क्स मिलेगा, ठीक है। और उसे अच्छे से समझा कर लिखेंगे ना तो और अच्छा मार्क्स मिलेगा, इसलिए आपसे कहा जा रहा है कि पूरा विस्तार में लिखिएगा, ठीक है। द्वितीय नियम, अब आता है द्वितीय नियम, ठीक है। तो द्वितीय नियम आप समझेंगे। द्वितीय नियम कहा जाता है कि जो आपतन कोण होता है वो परावर्तन कोण के इक्वल होता है, मतलब बराबर होता है। मतलब जो आई है वो आर के क्या होता है, बराबर होता है। तो सही बात है, हम देख रहे हैं कि जो इन दोनों के बीच में जो अभिलंब है तो ये भी ये जितना होगा वही इतना होगा ना। तो यही द्वितीय नियम में कहा जाता है कि आपतन कोण, आपतन कोण क्या होता है, परावर्तन कोण के बराबर होता है। जो आपतन कोण होता है वो परावर्तन कोण के बराबर होता है। तो इसे लिखेंगे कि परावर्तन के द्वितीय नियमों के अनुसार आपतन कोण तथा परावर्तन कोण आपस में बराबर होते हैं। यही आप द्वितीय नियम में भी लिख देंगे। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा, आ गया होगा। तो अब हम देखते हैं, अब मोस्ट इंपॉर्टेंट इसका नहीं कहा जाएगा, एक तरह से कह सकते हैं कि परावर्तन के प्रकार, जो कि उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, फिर भी हम देख लेते हैं, ठीक है। इंफॉर्मेशन के लिए थोड़ा सा छोटा है, ठीक है, तो उसको हम देख लेते हैं परावर्तन के प्रकार। अब हम देखेंगे तीसरे टॉपिक में परावर्तन के प्रकार, ठीक है। तो याद रखेंगे परावर्तन के तीन, दो, सॉरी, दो प्रकार होते हैं। कितने? दो प्रकार होते हैं। तो कौन कौन से होते हैं? तो याद रखेंगे पहला होता है, पहला को नियमित परावर्तन कहते हैं और दूसरा का नाम होता है अनियमित परावर्तन। ठीक है, नियमित परावर्तन और अनियमित परावर्तन, तो ये दोनों है क्या, चलिए हम दोनों के जान लेते हैं। तो सबसे पहले नियमित परावर्तन का मतलब होता है, देखिए नियमित परावर्तन में याद रखेंगे इसमें जैसे एक चिकनी या चमकीली, आप कह सकते हैं चिकने पृष्ठ से होने वाला, ठीक है, इसमें याद रखेंगे कि नियमित परावर्तन में याद रखेंगे मतलब चिकने पृष्ठ या चमकीले पृष्ठ से होने वाली जो परावर्तन होती है, जो परावर्तन की घटना होती है उसे ही हम क्या कहते हैं, नियमित परावर्तन कहते हैं। अनियमित परावर्तन में खुरदरा पृष्ठ है, मतलब खुरदरे पृष्ठ से होने वाले परावर्तन क्या कहलाते हैं, अनियमित परावर्तन कहलाते हैं। ठीक है, अनियमित परावर्तन कहलाते हैं। तो इसका मैं फिगर बना दे रहा हूँ, डेफिनेशन में उतना उचित नहीं होगा, ठीक है, लिखवाना, फिर भी चलिए मैं लिखवा ही दे रहा हूँ। ठीक है, आप सोचेंगे कि नहीं लिखवा रहे हैं, उतना लिखवा दिए तो, तो क्या कहेंगे कि चिकने पृष्ठ से होने वाले परावर्तन नियमित परावर्तन कहलाते हैं। ठीक है, ये हो गया। अब इसका फिगर हम बना लेते हैं यहाँ पे। तो देखिए चिकना पृष्ठ, चिकने पृष्ठ कहा जा रहा है, या आप कह सकते हैं एक प्रकार का समतल पृष्ठ। ठीक है, समतल पृष्ठ भी कह सकते हैं या चमकीला पृष्ठ भी कह सकते हैं। ठीक है, तो एक प्रकार के हम चिकना पृष्ठ ले लेते हैं। ये क्या है, एक प्रकार के क्या कह सकते हैं, ये ये एक प्रकार का चिकना पृष्ठ है। ठीक है, चिकना पृष्ठ है और इस पर क्या किया गया है, पीछे लेप लगाया गया है। ठीक है, पॉलिश किया गया है। ठीक है, और इससे जो होने वाली परावर्तन होती है, परावर्तन की घटना, ठीक है, देखिएगा ये जो चिकने पृष्ठ से टकराएंगी तो ये क्या होंगी, ये इसी प्रकार सीधे माध्यम में उसी माध्यम में मतलब निकल जाएंगे। ठीक है, मतलब जैसे परावर्तन की घटना हो रही थी वैसे इसमें हो रही है, परंतु जो अनियमित परावर्तन होता है इसमें क्या होता है, इसमें खुरदरा पृष्ठ होता है, ऐसे खुरदरा पृष्ठ होता है। तो इसमें क्या होता है, इसमें भी कलई किया गया होता है, खुरदरे पृष्ठ पे भी क्या किया गया होता है, कलई किया गया होता है। तो खुरदरे पृष्ठ से जब प्रकाश की किरणों ऐसे गुजारा जाता है तो ये क्या होता है, इधर चला जाता है। ठीक है, ऐसे ही दूसरे ऐसे गुजारा गया तो ये क्या हो गया, इधर चला गया। ठीक है, तीसरा गुजारा गया तो ऐसे चला गया, चौथा गुजारा गया तो इधर आ गया, ऐसे मतलब इसमें मतलब अलग तरीके से मतलब इसमें क्या होती है, घटनाएं होती है। इसमें क्या होते हैं, मतलब एक तरह से कहा जाए तो किधर भी कितने भी कोण पर ये क्या हो जाती हैं, परावर्तित हो जाती हैं। इसमें जितने कोण से आती हैं उतने कोण से ही क्या होती है, परावर्तित होती हैं। तो अगर नियमित परावर्तन आ जाए तो आप कहेंगे कि चिकने पृष्ठ से होने वाली परावर्तन क्या कहलाती है, नियमित परावर्तन। और इसमें कहेंगे कि खुरदरे पृष्ठ से, खुरदरे पृष्ठ से होने वाले परावर्तन क्या कहलाते हैं, नियमित अनियमित परावर्तन कहलाते हैं। मतलब खुरदरे पृष्ठ से होने वाले परावर्तन क्या कहलाते हैं, अनियमित परावर्तन कहलाते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा और आपको एक एक बात आपको समझ में भी आया होगा, ठीक है। तो अगर वीडियो समझ में आया है, वीडियो में जो भी कुछ आपको सिखाया गया हो अगर आपको अच्छे से समझ में आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को हो सके तो लाइक कीजिएगा। मैं आपको बता दूं कि अभी मैं शुरुआती वीडियो बना रहा हूं तो थोड़ी सी बोलने में एक तरह से कहा जाए तो कभी-कभी मतलब एक तरह से दिक्कत होता है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि अभी शुरुआती में कोई भी कार्य किया जाए तो उसमें थोड़ी सी दिक्कत होती है, परंतु मैं कोशिश करता हूँ कि आपको अच्छे से अच्छे मतलब मैं समझा सकूँ और आपको अच्छे से अच्छे क्वालिटी में वीडियो प्रोवाइड करा सकूँ, ठीक है। तो आप मेरा सपोर्ट करने के लिए एक ही कार्य कीजिए कि अगर हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर आपके दोस्तों में या आपके छोटे भाई हो जो आप अगर class12th के स्टूडेंट होंगे और आपके क्लास टेंथ के मतलब या नाइन्थ के कोई भी आपके भाई हो, हो तो उनको कहिए कि आप हमारे चैनल में उनको जाकर दिखा दीजिए, वहाँ से जाकर वो अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। हमने class12th के लिए ये सॉरी क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए भी हमने क्या किया है, वीडियो प्रोवाइड करा दिया है फिजिक्स केमिस्ट्री का, तो वहाँ से जाकर उनको प्लेलिस्ट में जाकर दिखा सकते हैं और वहाँ से कह सकते हैं उनको पढ़ने के लिए, ठीक है। ये सपोर्ट ऐसे कर सकते हैं। या अगर ऐसे नहीं तो अगर आप class12th के स्टूडेंट होंगे और आपके दोस्त जो जानते होंगे जो कमज़ोर हैं उनको अगर मतलब डिफिनेशन रखना पड़ रहा है ऐसे आप उनको मतलब समझ में आ जाए तो उनके पास हमारी वीडियो को शेयर कर सकते हैं, उनसे कह सकते हैं कि हाँ आप जाकर उनसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इतना ही सपोर्ट कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। और यदि आप class12th के स्टूडेंट होंगे और आपको मतलब एक तरह से कहा जाए कि सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखना है चैप्टर वाइज, तो डिस्क्रिप्शन में class12th भौतिक विज्ञान all video playlist का लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से जाकर जितने भी चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट मतलब क्या कहते हैं क्वेश्चन है उसे आप पढ़ सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं और बोर्ड एग्जाम में अच्छे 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 मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, यदि फिजिक्स में आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी चीज़ आपको समझ में नहीं आता है, जैसे मान लीजिए आपको परावर्तन समझ में नहीं आ रहा है तो सिंपल सी यूट्यूब पे लिखिए परावर्तन, ठीक है, उसके बाद अंत में हमारा चैनल का नाम लिख दीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।